नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? आज हम एक और नया व्यंजन सीखने वाले हैं, वो है ढ। क्या बोलेंगे? ढ। तो चलो बच्चों, आज मैं आपको ढ की कहानी सुनाती हूँ। तो चलो चलो बच्चों, जल्दी से बैठ जाओ और आज मैं सुनाने वाली हूँ ढ की कहानी। ढ नाम का एक व्यक्ति था और उसके पास एक ढोलक थी। क्या थी? ढोलक। वह रोज ढोलक बजाकर नाचता था। क्या करता था? नाचता था। उसके ढेर सारे दोस्त थे। क्या थे? दोस्त। कैसे? ढेर सारे। उसके दोस्त रोज आते और ढ उनको ढोलक पर नाच दिखाता था। उसके दोस्त ढपली भी बजाते थे। क्या बजाते थे? ढपली। ढपली बजाते और नाच देखते। किसका नाच? ढ का। और एक दिन ढ की ढोलक नहीं मिली। तब उसने पता है क्या किया? तब उसने ढक्कन लिया। आप सबकी मम्मी कुछ भी बनाते हैं तो उस पर ढकते हैं ना, उसको हम क्या कहते हैं? ढक्कन। तो ढ ने ढक्कन बजाकर क्या किया? नाच दिखाया। तो बच्चों, ढ से क्या क्या हो गया? ढ से ढोलक। चलो चलो मेरे साथ ढोलक बजाओ। ढ से ढेर। क्या हुआ? ढेर। और ढ से ढक्कन, ढ से ढक्कन और ढ से ढपली। चलो बच्चों, मेरे को बताओ ढपली किस किस के पास है और ढोलक किस किस के पास है। और हम मिलते हैं हमारी तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.